स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों mutual fund plan के अंदर साढ़े चार हजार से ज्यादा PLAN आपको मिलते हैं जिसमें आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सही टाइम पर सही PLAN में सही समय पर निवेश करते हैं तभी आप एक बड़ा फण्ड बना पाते हैं, क्योंकि दोस्तों mutual fund plan के अंदर निवेशकों ने जमकर पैसा बनाया है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो रिटर्न है वो काफी जबरदस्त मिला है। अगर आप अपने पैसे को निवेश करना चाहते हैं ऐसे इंस्ट्रूमेंट में जहां पर लगातार आपको एक अच्छा रिटर्न मिलता रहे, तो इस वक्त सबसे पॉपुलर ऑप्शन आपको Mutual Fund plan का मिल जाता है। दोस्तों पिछले 10 साल में निवेशकों ने यहां पर करोड़पति बनने तक सफर तय किया है। जिन लोगों ने दस बारह हजार रुपए मंथली एसआईपी के थ्रू पैसे को निवेश किया, उनके पास आज 1 करोड़ रुपए से ज्यादा का फण्ड है, क्योंकि बहुत सारे PLAN ऐसे हैं जिनके अंदर लगातार जो रिटर्न है वो 20 से 22% भी मिला है। लेकिन अगर आप आज भी पैसे को निवेश करते हैं और आपका टारगेट अगर एक बड़े फण्ड बनाने का है, तो यहाँ पर आपको आज भी कुछ ऐसे PLAN मिल जाते हैं जिनके अंदर आप पैसे को निवेश करके अपने किसी भी बड़े फण्ड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप बैंक एफडी में जाएंगे तो यहाँ पर ब्याज दर सात साढ़े सात परसेंट से ज्यादा आपको नहीं मिल पाएगी। और अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो फिर आप ये सोचते रहेंगे कि आपको कैसे एक बड़ा फण्ड मिल जाए, क्योंकि बैंक एफडी में ब्याज दर इतना ही आपको मिल सकता है। और अगर आप सोचेंगे कि आपको कम पैसा निवेश करना है और उसी से आपको एक बड़ा फण्ड बनाना है, तो आपके पास सिर्फ एक बेहतरीन ऑप्शन मौजूद है जो है Mutual Fund plan के अंदर LUMPSUM करने का। लेकिन आपके लिए एक ऐसा PLAN होना जरूरी है जिसके अंदर लगातार आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सके और जिस PLAN के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ भी काफी ज्यादा हो। तो दोस्तों यही देखते हुए आज हम आपके लिए एक ऐसा दमदार फण्ड लेकर आए हैं जिसके अंदर आपको एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। उससे पहले आपको ये जानना होगा कि इस PLAN के अंदर कौन सी कंपनी पोर्टफोलियो में शामिल है। दोस्तों निफ्टी 50 के बारे में आपने जरूर सुना होगा और इसके सारे स्टॉकों को आपने जरूर ट्रैक भी किया होगा या फिर निफ्टी इंडेक्स के अंदर आपने निवेश भी किया होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि निफ्टी इंडेक्स के अंदर जितनी भी कंपनीज हैं वो कहां से आती हैं? दोस्तों इससे पहले आपको एक और इंडेक्स मिलता है जो है निफ्टी नेक्स्ट 50, यानी कि यहाँ पर ये 50 कंपनी होती है और जब भी निफ्टी का रीबैलेंसिंग होता है तो इसी में से कोई बेहतरीन कंपनी उठाकर निफ्टी के अंदर डाल दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि यहाँ पर इस कंपनी के अंदर लगातार एक अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है। और दोस्तों यही वजह है कि पिछले कुछ सालों में इंडेक्स के अलावा अगर आपको एक बेहतरीन रिटर्न चाहिए तो आपको निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स भी मिल जाता है, जिसके अंदर आप पैसे को निवेश करके एक अच्छा रिटर्न बना सकते हैं। क्योंकि निफ्टी इंडेक्स के अंदर रिटर्न आपको Mutual Funds में 10-12% या फिर 15% तक मिल सकता है, लेकिन नेक्स्ट 50 इंडेक्स के अंदर रिटर्न आपको 20-22% तक भी मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो कंपनी है वो काफी स्ट्रॉन्ग कंपनी होती है जिनके अंदर लगातार आपको एक बेहतरीन प्रॉफिट मिल सकता है। और इसमें कुछ कंपनी ऐसी हैं जो आने वाले टाइम में अगर निफ्टी के अंदर रीबैलेंसिंग होता है तो यहाँ पर ये कंपनी उनके अंदर शामिल हो जाएंगी। क्योंकि दोस्तों इन कंपनियों ने लगातार पिछले कुछ टाइम से जबरदस्त ग्रोथ दी है और निफ्टी के अंदर कुछ ऐसी कंपनी है जिन्होंने ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी है। लेकिन हम आज आपके लिए जो फण्ड लेकर आए हैं दोस्तों ये एक ऐसा फण्ड है जिसके अंदर आप एक बेहतरीन प्रॉफिट बना सकते हैं। हम बात कर रहे हैं एचडीएफसी के फण्ड की, जो है निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स फण्ड, यानी कि यहाँ पर ये वो 50 कंपनी शामिल है जो आने वाले टाइम में हो सकता है कि निफ्टी के अंदर शामिल हो जाएं इसमें से कुछ कंपनी। और दोस्तों अब तक भी इस फण्ड ने लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त दिया है, 22% से ज़्यादा, जबकि एक साल में फण्ड का रिटर्न 65%, लास्ट 6 मंथ में 38% और लास्ट 1 मंथ में फण्ड ने 10% का रिटर्न दिया है। दोस्तों इस PLAN के अंदर लगातार 22% का रिटर्न आपको सवा डेढ़ साल से मिला है और इस PLAN में अगर आपको 21% का ही रिटर्न मिल जाता है और आपके पास पिचानवे हज़ार रुपये हैं और इसे आप निवेश करते हैं तो इस PLAN में आप दो लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये का फण्ड छः साल के अंदर बना सकते हैं। इसमें दो लाख तीन हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप टाइम पीरियड बढ़ाते हैं और 12 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो दोस्तों इस पिचानवे हजार से आप नौ लाख पैंतीस हजार रुपए का फण्ड बनाएंगे, इसमें आठ लाख चालीस हजार रुपए का रिटर्न होगा। और अगर आप 18 साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो इस पिचानवे हजार रुपए से आप उनतीस लाख छत्तीस हजार रुपए का फण्ड बनाएंगे, इसमें अट्ठाईस लाख इकतालीस हजार का रिटर्न होगा। जबकि दोस्तों इस PLAN के अंदर अगर आप 24 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप बानवे लाख सोलह हजार छह सौ सैंतीस रुपए तक फण्ड बना सकते हैं, इसमें इक्यानवे लाख इक्कीस हजार रुपए का रिटर्न होगा। और अगर आपका टारगेट है 30 साल पैसे निवेश करने का, जो कि एक लॉन्ग टाइम जरूर है, लेकिन इस पिचानवे हजार से आप 30 साल में दो करोड़ नवासी लाख रुपए तक फण्ड बना सकते हैं, इसमें दो करोड़ अठासी लाख रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम बात करें दोस्तों इस फण्ड के पोर्टफोलियो की, तो आपको ये पता होना जरूरी है यहाँ पर निफ्टी नेक्स्ट 50 के अंदर कौन सी कंपनी शामिल है। तो दोस्तों इसमें टॉप होल्डिंग में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों ये एक ऐसी दिग्गज कंपनी है जिसने लगातार जो रिटर्न है पिछले 2 साल से वो काफी जबरदस्त दिया है और पोर्टफोलियो का सबसे ज्यादा पैसा साढ़े पांच परसेंट इसी स्टॉक के अंदर निवेश किया गया है। इसके अलावा Trent, Hindustan Aeronautics, Tata Power, Power Finance Corporation, REC Limited, Vedanta, InterGlobe Aviation, Siemens, यानी कि दोस्तों ये ऐसी दिग्गज कंपनी है जिनके अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ भी मिल सकती है। और इनमें से अगर कोई स्टॉक निफ्टी के अंदर शामिल होता है तो यहाँ पर आपको एक बेहतरीन ग्रोथ भी मिल सकती है। लेकिन इस PLAN के अंदर दोस्तों अभी एनएवी का प्राइस आपको काफी कम मिल रहा है, सिर्फ सिक्सटीन रुपीज एटी सिक्स पैसे का। और दोस्तों एनएवी का प्राइस जो भी होता है और जो भी आप LUMPSUM पैसा निवेश करते हैं तो इसी करंट प्राइस के हिसाब से आपको यूनिट लॉट की जाती है। 970 करोड़ रुपए फण्ड का यूएम है। दोस्तों फण्ड का यूएम अभी काफी कम है और जैसे जैसे इस फण्ड का यूएम बढ़ेगा वैसे वैसे इस PLAN के अंदर आपको एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। फण्ड के अंदर अगर आप एसआईपी करना चाहते हैं तो यहाँ पर कम से कम 100 रुपये से आप एसआईपी कर सकते हैं और LUMPSUM में यहाँ पर आप फण्ड में 5000 तक निवेश कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लें तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर फण्ड का सबसे ज़्यादा 19% पैसा यूज किया गया है। इसके अलावा कैपिटल गुड्स, अदर सेक्टर के stock, services, energy, consumer staple, construction, automobile sector, यानी कि दोस्तों दिग्गज सेक्टरों के अंदर ही फण्ड के ज़्यादातर पैसे को निवेश किया गया है। फण्ड के अंदर अगर हम खर्चे की बात करें तो दोस्तों ये काफ़ी कम है, सिर्फ 0.30% का, यानी कि फण्ड का एक्सपेंस रेशियो कम है, जिससे आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। और दोस्तों एग्जिट लोड की बात करते हैं जो कि बिल्कुल नील है, यानी कि यहाँ पर अगर आप आज पैसा निवेश करते हैं अपना LUMPSUM और अगर आपको जरूरत पड़ जाती है दस बारह दिन के अंदर ही पैसों की, तो यहाँ पर आप अपने पूरे पैसे को निकाल सकते हैं प्रॉफिट के साथ। यहाँ पर आपको कोई भी एग्जिट लोड चार्ज देना नहीं होगा। इसके अलावा अगर हम टैक्स की बात करें, लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ दस परसेंट एल टी सी जी टैक्स देना होगा। और यहाँ पर फंड को अरुण अग्रवाल और निर्मल मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों H D F C M C देश की काफ़ी बड़ी एम सी है, यानी टोटल एसेट के हिसाब से सात लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा इस H D F C M C के साथ निवेश किया हुआ है। रैंक एसेट के हिसाब से सेकंड नंबर पर है और फंड हाउस काफ़ी पुराना है, पच्चीस साल पहले स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों Mutual Fund PLAN के अंदर अगर हम LUMPSUM पैसा निवेश करते हैं और वो भी किसी ऐसे PLAN के अंदर जिसमें ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो, तो यहाँ पर हम कम पैसे निवेश करके भी अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म में करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो यहाँ से आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों इस video से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन आता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ video को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।